नमस्कार आप देखरेन यूज फॉर्णेशन और मैं हूँ सांपुना आपके साथ आजकल शादियों का सीजन है और हर तरफ हमें शादियों की खबरे सुनने को मिलती है और साथे साथ लोग अपनी शादी के लिए कई तरह के रस्मों को नभाते हैं आजकल कई तरह के थीम्स निकल कर सामने आये हैं जहां पर शादी को बेहद खुबसूरत तरीके से बनाने का वो एक तरीका माना जाता है लेकिन बिहार में बेहद अनोखी और दलचस्प शादी देखने को मिली जहां एक हिंदू बेटी के शादी में धर्म की दिवार तूच गय जी हाँ, इस हिंदू बेटी के शादी में मुसल्मान भाईयों ने मिलकर समधी ही रस्म अदा की और साथे साथ सारे बरातियों का स्वागत किया, दुल्हे का स्वागत किया गया और ये स्वागत हार पहना कर हुआ इसी क्रम ने राजदानी पटना में साम प्रायदिक सोहाड की मिरसाल पेश करनी वाला एक वाक्ष्या सामने आया है फुलवारी शरीफ अलाके में हिंदू बेटी की शादी थी, शादी में बारात के दर्वाजा लगने के दौरान समधी मिलन की एक रस्म निभाई जाती है समधी मिलन के वक्त लोगों की कमी पड़ गए इसका पताथ जब वहां मौझूद कुछ मुस्लिम यूवकों को चला तो वे एक चुच होकर इस रस्म को निभानी के लिए आगे आए और इसे पूरा किया मुस्लिम यूवकों ने इसके बाद बरातियों को फूल माला पहना कर उनका स्वागत भी किया मुस्लिम यूवकों के इस कदम के हर तरफ चर्चा हो रही है जानकारी के अनुसार फूलवारी शरीफ में खिंदू बेटी की शादी में संप्रायदिक सद्भाव की मिसाल देखने को मिले मुस्लिम भाईयों ने बेटी की शादी में संधी मिलन किया और आपसी सोहर्द का संदेश दिया सकरैचा पंचायत निवासी ललीन पास्वान की पहली बेटी ममता संग मनेर के सुर अर मर्वा के राहुल कुमार की शादी में अधुत नजारा देखने को मिला फुलवारी शरीफ के इसा पुर्स्थित अलफफलक मैरज हॉल में शादी समारु का आयोजन था बारात के द्वार पर आने के दौरान जब समधी मिलन की बारी आये तो दुलहन पक्ष के लोग कम गए ऐसे में समधी मिलन नहीं हो पा रहा था उसी दोरान मुस्लिम नौजवानों ने जब ये देखा तो सम्धी मिलन को आगी आये और सम्धी मिलन की रिवास को भी निभाया इस मौके पर मौझूद भागपा माले के प्रखंट सचर्व गुर्देद दास्त ने बताया कि जहां हिंदू मुस्लिम के बीच नफरत और समाज को तोहनी का काम किया जा रहा है दूसरी तरफ ये शादी नफरत फैलाने वालों के लिए बड़ा पैगाम है शादी की चर्चा भर तरफ हो रही है साथ मुस्लिम युवाओं की भी तारीफ हो रही है जिन्होंने आगे बढ़कर हिंदू बेटी के शादी में निभाई जाने वाली रस्म को पूरा किया एक हिंदू बेटी की शादी थी संधिमिलन के वक्त लोग कम पड़ गए और जब ऐसा वहां पर मौजूद कुछ मुस्लिम नौजवानों ने देखा तो उन्होंने जरा भी संकोच नहीं किया तुरंत आगे आए संधिमिलन में अपनी भूमे का निभाई बरातियों और दुलहे का स्वागत जोशोर से किया उन्हें फूल माला पहनाए और इस रस्म को बेहुत खुशी-खुशी अदाभी किया और ये शादी अब एक बड़ा उदाहरन बन गई है एक आपसी सौहार्द का जहां पर धर्म की दिवारी चूटती हुई निज़र आए फिलागे लिए इस अबडेट में इतना ही अनके अबडेट्स के नवाए सब बने रहे न्यूस फोर नेशन में नमस्का